विल्कम तो मैं यूट्यूब चैनल तो आज के वीडियो में बात करेंगी कि आपके सिबसी क्लास 9 मैस के चप्टर 1 नमबर सिस्टम के वह कौन-कौन से से इंपोर्टेंट कुश्चन को आपको बहुत अच्छे से कह दो प्रैक्टिस करना चाहिए क्योंकि यह है ऐसे कोस्टन से जो आपके एक्जाम में अकसर आप से पूछे आते हैं तो आप अपने नुए निजियाटी बूक को या अगर आपके पास औल निजिया निजियाटी का पीडियाफ है ठीक है तो आओ देखते हैं कि कौन-कौन से वह important questions हैं जिनको आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए अच्छे से prepare रखना चाहिए पहला आपका example one है इसको आप अच्छे से कर लेना कई बार आपसे mcq में या फिर true false के form में ऐसे questions पूछे आता है तो example one आप टिक कर लें इसको आपको सही से करना है दिन अगला हमारे जो question होगा आप सभी बच्चों के लिए वह question आपको जो अच्छे से practice करना चाहिए जो अकसर आपके exams में आप से पूछा आता है exercise one तो आपके लिए most important है मुस्किल से हमारे पास चार से पांच question है exercise 1.1 तो मैं आपको कहूंगा सारे question को आप अच्छे से पर लेंगे अच्छे से समझ लेंगे question 1,2,3 and 4 दिन आगे आगे हम लों का irrational number है तो rational number में जो most important question होगा आप बच्चों के लिए आप पिर कहलो most important example यह question अकसर हमारे exam में दिया आता है relocate on the number line तो इसको आप prepare कर लेंगे कैसे relocate करना है ठीक है example 1 कर लेंगे आप बाकी and question number example 1 question 1 करेंगे exercise 1.2 से ठीक है question 1 and question 2 बस ठीक है then आगे हमारा है find a decimal expansion find a decimal expansion ठीक है तो इसमें आपको क्या समझना है कि terminating and repeating decimals के लिए क्या कुछ चीज़े होती है तो example number 6 आप बच्चों को अच्छे सा prepare करना है example number 7 आपको अच्छे सा prepare करना है 6 and 7 then अगर हम आगे बढ़ें तो example number 9, 6, 7 and 9 क्योंकि ऐसे question मैं आपको बता रहा हूं हर बार आपके exams में जरूर देखने को मिल जाते हैं ठेक है then example number 10 यह 4 question तो आप 100% कर रहे होंगे and exercise 1.3 के अगर मैं बात करें ठेक है तो 1.3 में question number 1 का part 2, part 4 and part 6 इसको आप सही से practice कर लेंगे ठेक है question number 3 आप बच्चों के लिए बहुत दे important है इसको आप अच्छा सब करेंगे 3 and 4 दिर अगर हम बात करें तो question number 8 आपको करना है 3, 4 and 8 and question number 7 इतना करना है आप exercise किससे 1.3 से ठेक है दुबारा एक बर आप देखके वीडियो टिक कर लें कि कौन-कौन से question आपको करना है exercise 1 1.3 में देन आगे हम लोग बढ़ें तो अगर हमारा अगला आप देखोगी तो question example number 12 आप बच्चों को काफी अच्छे समझ में आना चाहिए इसको आपको अच्छे से practice करना है example number 12 then example number 14 क्योंकि ऐसे चोड़े-चोड़े questions हैं जो हम लोग अक्सर skip कर देते हैं तो हम ध्यान ही देते हैं example number 14 आपको करना है then अगला हमारे जो होगा example example number यह जो हमारे properties हैं यह आपके लिए बहुत important formula है इसको आप सही से learn कर लेंगे यह बहुत important है इसको आप टिक कर लें और इसको सही से समझ के learn कर लेना है चेप्टर वन से then example 15 आपको करना ही करना है दिन अगर मैं आगे आपसे बात करूं तो example number 15 के बाद से आप example 18 कर लेंगे ठीक है example 18 और exercise 1.4 का question number 1 तो classify करने वाले मुश्किल से एक मुट लाएगा आप इसको सही समझ लेना question number two hundred percent आपको prepare करना है ठीक है पूछा यह पूछा आता है and question number five का part third and part two यह दो question question number five का आपको करना है अगर time आपके पास है तो आप question number five को पूरा repeat कर सकते है यह आपके लिए important question है ठीक है then 1.4 में 1.5 के लिए यह आपका important exponent and power laws है इनको आपको सही से prepare कर लेना है ठीक है then इसमें जो important example होगा आप बच्चों के लिए exercise example number 20 साही से आप करेंगे सारे questions को आप साही से पढ़ रहा होंगे समझ रहा होंगे ठीक है and 1.5 exercise के जो भी questions दियेगा है सारे सारे आपके लिए important है सभी में से आपके exams में पुछे जाने के पूरे के पूरे chances हैं तो यह आपके chapter 1 के most important, most expected questions थे, NCRT से जो अगसारा बच्चों के exams में पुछे आते हैं, thank you